अस्सलाम everyone, this is Abdullah Afridi from GM Corporation और आज इस वीडियो में रिव्यू करने वाला हूँ saiga 12c, जो कि izhmash kalashinkov कंपनी की बनाई हुई smoothbore rifle है, 12 बोर सेमी ऑटोमेटिक में। और इसको बिल्कुल एग्जैक्टली kalashinkov assault rifle पे, जो कि saiga 222, 223, 308 की मैकेनिज़्म में, डिज़ाइन में इसको izhmash कंपनी ने डिज़ाइन किया है, बनाया है। आज इस वीडियो में मैं आपको इसकी सारी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा और प्राइस टैग के बारे में आपको बताऊंगा कि saiga 12c आजकल आपको पाकिस्तानी मार्केट में किस प्राइस टैग में मिल जाता है। वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाले हमारे जितनी भी फायर आर्म्स रिलेटेड वीडियोस है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया, स्टार्ट करते हैं। Saiga 12c usually इसके साथ आपको बिल्कुल कुछ एक्स्ट्रा एक्सेसरीज नहीं मिलती, आ, लेकिन इसके साथ आपको ये एक यूज़र मैनुअल, सफाई टूल्स, एक खाली बोतल जो saiga के साथ आपको मिलती है 222, 223, सेम वही पैकिंग आपको इसके साथ भी मिल जाती है। ये कुछ एक्स्ट्रा कीज़ है, ये एक और I think मज़ल के लिए है, मज़ल को उतारने के लिए। ये एक रॉड इसके साथ आपको आ, मिल जाता है सफाई के लिए, और ये रॉड यहाँ पे लग जाता है, लेकिन saiga 12c में इन्होंने इसके लिए जगह नहीं बनाई तो ये हम नहीं लगा सकते। दो मैगज़ीन आपको इसके साथ मिल जाती है 8 राउंड वाली। दोनों मैगज़ीन कैपेसिटी जो है वो 8 राउंड की है। मैगज़ीन क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन है, हार्ड पॉलीमर से इन्होंने इसको डिज़ाइन किया है, बनाया है, तो मैगज़ीन क्वालिटी से मैं काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ। राइफल की तरफ आते हैं तो saiga 12c ये semi-automatic 12 bore ak kalashinkov assault rifle mechanism पे आ, इसको डिज़ाइन किया है izhmash कंपनी ने, kalashinkov जो कि उसमें कन्वर्ट हो गई है kalashinkov में। और बिल्कुल एग्जैक्टली kalashinkov डिज़ाइन आपको मिल जाता है, मैकेनिज़्म आपका वही मिल जाता है। जिस तरह इनकी saiga 222, 223 है, वही डिज़ाइन ब्लैक कलर इसका भी izhmash कंपनी ने बनाया है। इसमें आपको जो है स्टील पाइप बट स्टॉक मिल जाता है जो कि फोल्डेबल है, आप इसको फोल्ड कर सकते हैं साइड पे, इसको हम फोल्ड कर देते हैं। ये यूजुअली बहुत ज़्यादा सख्त होता है फर्स्ट टाइम जब आप इसको करते हैं, थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। बट में आपको बट पैड भी मिल जाता है रबड़ का, और ये बट स्टॉक जो है आपको एग्जैक्टली vepr मलोट का लुक देता है। इसमें आपको चेक रिस्ट भी मिल जाती है जो कि यूजुअली vepr मलोट में ही आता है, और इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं।
पिकटेनी रेल आपको इसमें मिल जाता है। अगर आप इसमें स्कोप लगाना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें लगा सकते हैं। डस्ट कवर के ऊपर आपको दोबारा दूसरा रेल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसकी जो पिस्टल ग्रिप और हैंड गार्ड और ये मैगवेल जो है ये आपको पॉलीमर का मिल जाता है और बाकी इसमें कुछ पॉलीमर चीज़ें इस पर नहीं लगी। मैकेनिज़्म वही एग्जैक्टली आपको kalashinkov का, ये अभी फायर कंडीशन में है और इस कंडीशन में ये सेमी ऑटोमेटिक ऑब्वियसली ऊपर करेंगे ये सेफ एक्शन में चला जाता है। ये रेडी टू फायर, वही रिलीज़ बटन जो है पैड की तरह पुश करते हैं तो ये एक ही ट्रेडिशनल साइड्स इसमें लगी हुई है और आयरन साइड्स है, इसको आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। गैस ऑपरेटिंग सिस्टम पे इसको बनाया है। यूजुअली kalashinkov जो है वो गैस ऑपरेटिंग सिस्टम पे ही बनी होती है और यहाँ पे भी आपको रेल मिल जाता है। अगर आप लाइट लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं इसमें। यहाँ पे भी एक कुछ फोर ग्रिप लगा सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत मज़ल ब्रेक इसमें इन्होंने लगाया हुआ है। यूजुअली जो शॉर्ट बैरल 12 बोर होती है kalashinkov की या vepr Malot की, उसमें पीएफ की राउंड्स मसला करती है और उसके लिए भी हमने सोल्यूशन निकाला हुआ है। जिन लोगों ने इसको परचेज़ किया है और उसको ये मसला कर रही है, जो गोली है वो फंस जाती है, खाली राउंड्स कोका जो है वो फंस जाता है, तो इसकी जो मज़ल ब्रेक है इसको आप चेंज कर लें, आपका मसला जो है वो सॉल्व हो जाएगा। ये मज़ल जो है ये इसमें फिर गैस जो है वो बढ़ जाता है, तो उसकी वजह से फिर ये यूजुअली जो पीएफ के राउंड्स है उसमें प्रेशर जो है वो बहुत कम होता है। इवन वो टर्किश राइफल्स पे भी मसला करते हैं, तो अगर आप रशियन बुलेट्स या टर्किश राउंड्स इस्तेमाल करेंगे तो इसमें आपको कोई मसला नहीं आएगा। अब इसकी डायमेंशन के ऊपर बात करें तो इसकी जो ओवरऑल लेंथ है यहाँ से लेकर यहाँ तक वो आपको मिल जाती है 38 इंचेस और इसको जब आप फोल्ड करते हैं इस बट को तो फिर ये 28 इंचेस तक आ जाता है। 10 इंच का इसमें बट लगा हुआ है और बैरल साइज़ इसमें जो है बैरल की साइज़ जो है वो आपको 16 इंचेस की मिल जाती है और इसमें आपको 13 इंचेस बैरल साइज़ भी मिल जाती है। लेकिन यूजुअली मैं 16 इंच बैरल साइज़ को रिकमेंड करता हूँ क्योंकि ये सेल्फ डिफेंस के लिए, हंटिंग के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। पर्सनली सेल्फ डिफेंस के लिए ये राइफ़ल ज़्यादातर लोग इसको इस्तेमाल करते हैं और मैं पर्सनली Home Defense के लिए बेहतरीन चीज़ है। इससे ज़्यादा रिलायबल चीज़ आपको नहीं मिलेगी। इसकी एक तो लाइसेंस भी काफ़ी आसानी से बन जाती है और राउंड्स भी काफ़ी सस्ती है, तो Home Defense के लिए या कोई और जगह के लिए आप इसको काफ़ी आसानी से रख सकते हैं, लाइसेंस बना सकते हैं और बेहतरीन चीज़ है। शॉर्ट रेंज के लिए बहुत ख़तरनाक चीज़ है।
आ, ये saiga 12c यहाँ पे ये रशियन लैंग्वेज में इसका सीरियल नंबर यहाँ पे लगा हुआ है, kalashinkov made in Russia by Izhmash. Usually Saiga जो प्रोडक्ट्स है वो izhmash कंपनी ही बनाती है, लेकिन जो नई प्रोडक्शन आती है उसमें इन्होंने izhmash हटा दिया है। जो ओल्ड प्रोडक्ट्स आती है उसमें izhmash लिखा होता है, बाकी वही प्लांट्स लगी हुई है, उसमें कोई चेंजेस नहीं आई, बस kalashinkov ने अपना लोगो इस पर लगा दिया है और izhmash को हटा दिया, क्योंकि izhmash company, Baikal company, kalashinkov company, ये तीनों कंपनी जो है ये मर्ज हो गई है। तो ओवरऑल saiga 12c और सेल्फ डिफेंस के लिए काफ़ी एक बेहतरीन ऑप्शन है, Home Defense के लिए और सिक्योरिटी लिहाज से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी इसकी प्राइस टैग के ऊपर आते हैं। तो saiga 12c की डिटेल्स आपने देख ली है और Home Defense के लिए ऑब्वियसली 12 बोर से बेहतरीन ऑप्शन आपको कोई और मिल ही नहीं सकता। एक तो इसका लाइसेंस काफ़ी आसानी से बन जाता है और राउंड्स भी काफ़ी सस्ते होते हैं, और दूसरा kalashinkov मैकेनिज्म में, kalashinkov लुक में आपको एक राइफल मिलता है 12 बोर में, तो I will 100% suggest कि आप बिल्कुल बेशक इसको ले सकते हैं सेल्फ डिफेंस के लिए, Home Defense के लिए। और इसमें आप तीन किस्म की, आप डिफरेंट किस्म की राउंड इस्तेमाल कर सकते हैं, बट शॉट, स्लग और बक शॉट, ये तीन किस्म के इवन डिफरेंट ये आप कंपटीशन के इस्तेमाल कर सकते हैं, हंटिंग के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन हंटिंग के लिए यूजुअली उनकी साइज़ जो है वो थोड़ी सी लंबी होती है, तो हंटिंग तो कर सकते हैं, लेकिन यह है कि इतनी इफ़ेक्टिव नहीं होगी इस पर हंटिंग करना। Home Defense के लिए बेहतरीन ऑप्शन है। प्राइस टैग के ऊपर आ जाए तो saiga 12c आजकल आपको पाकिस्तानी मार्केट में मिल रहा है 2,70,000 से लेकर 3 लाख के बीच में। ये प्राइस डॉलर की वजह से काफ़ी ऊपर चली गई है और दूसरा रशियन में फैक्ट्री प्राइसेस भी काफ़ी बढ़ गई है, तो इस वजह से कीमत बढ़ गई है, वरना यूजुअली ये एक साल पहले जो है एक लाख नब्बे, दो लाख इसके रेट में मिल रही थी। आजकल दो लाख सत्तर, इवन कुछ टाइम बाद ये जो है 3 लाख से भी ऊपर जाए। इवन जो vepr 12 है वो आजकल आपको मिल भी नहीं रहा, अगर मिलता भी है तो तीन लाख बीस, और वो हम एक साल पहले जो है दो लाख बीस, दो लाख दस में हम बेच देते हैं। तो प्राइस जो है ये वेरी करता है डॉलर के हिसाब से और टैक्स कंडीशंस पे। तो जो प्राइस मार्केट में होगा इंशाल्लाह उसी प्राइस में हम आपको इसको प्रोवाइड करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपको कुछ डिस्काउंट भी दे। अगर आप लोगों ने हमारे साथ कंटेक्ट करनी तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज और गूगल से आप हमारा कंटेक्ट नंबर ले सकते हैं। इनकेस आपका हमारे साथ कंटेक्ट ना हो और आप विज़िट करना चाहते हैं तो आप गूगल मैप पर सर्च कर ले GM Corporation, आपको हमारी एड्रेस मिल जाएगी। जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए इंशाल्लाह हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो that's it, ये थी हमारी आज की वीडियो saiga 12c के हवाले से। हम मुलाकात करेंगे अगले वीडियो में। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।